मुक्ता का तीन तल्ले का मकान, नीचे बैठक तो छट पर रसोई आरे मुक्ता, गर्मा गर्म रोटी तो ला, बहुत स्वाद बनी है सबजी लाई मा बस दो मिनट मुक्ता की दौड जो सुबर शुरू होती तो रात में जाकर रुपती उपर नीचे करते करते पूरा शरिर ठक जाता, लेकिन मा, मैं आपके पेर में ते लगा कर ही सोँगी, ने तो मुझे नीन नहीं आएगी अरे जीती रहे बेटा, लेकिन तु ठक जाएगी, पैसे भी तुझे तीन तल्ला चड़ना है अबी कैसी बात करिये मा जी, मैं तो आज बहुत देर तक सोई थी, तो नीन कहाँ आएगी सास को कब नीन लग जाती, पता ही नहीं चलता, अगले रोज अरे मुक्ता, सरसामने ठेले वाले से आलू तो लिया, पाच केलो पापड बना देती हूँ होली आ रही है, महमान आएंगे तो क्या कहेंगे, कि इन लोगों के घर तो कुछ बना ही नहीं माम मैंने सब बना लिया है, अब चिंदा मत करिये, होली वाले दिन दहीं बड़ा और पकुड़ों का इंतिसाम भी कर लिया है मैंने सास को लगता है जैसे उसे न जाने कितनी गोणी और अच्छी बहु मिल गई एक दिन मुक्ता की बुवासास उन लोगों के घर आती है अरे भाबी, आपने तो हीरा बहु पाई है बिलकुल, हरे काम को ऐसे कर रही है जैसे की रोबोट एक हमारी है, दो रोटी खिला दे तो गने मत समझो अरे हम तो बेटे को देख के सोच रहे थे कि कलुवासा है, पता नहीं कौन शादी करेगा लेकिन देखो, जैदो दसी फपकती बहु आई है हाँ भाबी, आप तो लक्की हो लक्की, तबी वहां मुक्ता आ जाती है होता भी ऐसा ही है, मुक्ता को दो बच्चे एक साथ होते है मुक्ता, जल्दी से ओफिस के लिए खाना बना दो, मुझे देर हो रही है हाँ, लेकिन जरा ये छोटे वाले को तो पगड़ लो, तब तक मैं रोटी सेख देती हूँ मुक्ता सारे घर का काम बड़े ही मगन हो कर करती क्या पती, क्या सास, क्या बच्चे, रिष्टेदार, सभी की जरुरतों का खयाल वो बख खुबी रखती लेकिन भई चांद को भी ग्रहन लग जाता है वैसे ही मुक्ता को भी एक दिन लग जाती है किसी की नजर दूर के रिष्टे की चाची कहती है ओर वाहन जे, आपके बहुत अफुरते से काम करती है बच्चा होने के बाद भी सारा दिन लगी रहती है इसके हाथ का खान अभी तरना टेस्टी है लगता है जिसे होटल का खा रहे बस फिर क्या था, वो तो चली जाती है लेकिन लग जाती है नजर मुक्ता को शाम के वक्त मुक्ता, कहा है बहु? हाँ माजी बोलिए, क्या हो गया, बच्चे को सुला रही हूँ अर बेटा ज़र अचा है तो पिला दे हाँ, जरूर बना लीजे मुझे कमरे में ही दे देना माजी बहुत थकान लग रही है थकान? है भगवान, यह क्या बोल रही है इसके मूँ से तो यह शब्द मैंने आज तक नहीं सुना अगली सिपा अरे मुक्ता, आज खाने का डबबा इतना हलका क्यो है? वो इसलिए क्योंकि मैंने सिफ रोटी और दाल बनाई है अरे लेकिन मुक्ता, मैं तो नाश्ता, दिन का खाना, फिर शाम का स्नैक्स, फ्रूट, सलाट, यह सब लेकर जाता हूँ कहां है यह सब? अरे कैसी बात कर रहे हैं आप? इतना सारा खाना तो मैं चार दिन में नहीं खाती, जितना आप एक दिन में बनाने की बात करने हैं ना जी न, मुन्नी की साथ जितना हो पाएगा, उतना ही करूँगी मैं मुक्ता की बात सुनकर पती हैरान रह जाता है, तबी वहां बुआ सास आ जाती है अरा मुक्ता, मेरे नाती का जनम दिन है, भूल गई क्या आज, शाम को आना, और मुक्ता थोड़ा जल्दी आ जाना, मेरी बहु का हाथ बटा देना, किचन में वो तेरी तरह स्मार्ट तो है नहीं, के फट फटाक से काम कर ले अरे बुआ कैसी बात कर दी, फट फटाक से काम कैसे हो जाएगा, हम बहुए हैं, रजनी कांत नहीं, बुआ देखो, आप काम के लिए पास के ललो हलवाई की बीवी को बुला लो, वो मदद कर देंगी, मैं तो नहीं आ पाऊंगी, बुआ सास को समझ में नहीं आता कि ये वो मुकता है, जो पचास लोगों का खाना बना कर भी चहरी की चमक खोने नहीं देती थी, वहीं मुकता भी अपने कमरे में जाकर बिस्तर पर बैठ जाती है कि सास की आवाज आती है, मुकता, क्या हो गया बेटा, आज दो पैर के खाने की तयारी नहीं करनी क्या, अरे माजी, अब नहीं होता मुझसे, तीन तल्ले में उपर नीचे करना, आप लोग रसोई को उपर ही ले आओ, अरे पैरों में इतना दर्द होता है कि बता नहीं सकती, अरे लेकिन तू तो बोलती थी, कि इससे तू फिट रहती है, अरे काहे कि फिट माजी, हालत खराब हो रखी है, क मुकता की बदली हरकत किसी को समझ में नहीं आ रही थी, अरे ये मुकता को क्या हो गया है, मुझे दो लगता है इसकी मा ने पट्टी पड़ाई होगी, और ना जी ना, मुकता की मा यानी मेरी संधन तो देवी है देवी, वो तो अपनी बेटी को ऐसे संसकार दे ही नहीं सक मुझे माजरा कुछ और ही लग रहा है, तब ही महा मुकता हाथ में प्लेट और सबजी लेकर आ जाती है, माजरा, किस बात का माजरा, खैर माजी जरा ये सबजी तो काट दीजिए, और हाँ, इसकी बाद मैं आटा यहीं दे जाओंगी, कून देना, हाँ, तो एक काम कर ही नहीं, अरे एक बार तो मुझे याद है, मेरे जूते भी इसने मुझे अपने हाथ से पहनाए थी, तब ही सास के दिमाग की बत्ती जल जाती है, हाँ, कल वो कालिया के आरत आई थी न, खोब तारिफ कर गई, उसके बाद से ही मुकता ऐसी हो गई है, फिर तो पक्का मान लो कि तुमारी बहु को नजल लगी है, एक काम करो, ये लो राई का दाना, दूर से बहु की उपर राम का नाम लेकर फैंक कर आजाओ, जो नजल लगी होगी यूँ भाग जाएगी, फिर क्या, होता भी ऐसा ही है, सास जैसे ही बहु पर राई फैंक कर वापस आती है, इनकी सास लेती है,